तो अगर आप भी अभी तक पिक्सल और पिक्साबे के वही पुराने Video CLIPS यूज़ कर रहे हो तो आपका वीडियो बोरिंग ही बनेगा ना। उन वीडियो क्लिप से आप कितने व्यूअर का अटेंशन ग्रैब कर पाओ। तो यहाँ पर टाइम है अपने कंटेंट को अपग्रेड करने का विथ न्यू Video CLIPS. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कहाँ से Copyright Free video clips ले सकते हो और वो भी नए नए, जिनसे आप अपने कंटेंट की क्वालिटी नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं। तो तरीका थोड़ा टेढ़ा है, तो आपको भी इस वीडियो को टेढ़ा होकर देखना पड़ेगा, मेरा मतलब माइंड से। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आपको जो उन क्लिप्स को कैसे यूज करना है ताकि आपके चैनल पर कॉपीराइट वगैरह ना आ सके। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कौन सा वो प्लेटफॉर्म है। तो दोस्तों जिस प्लेटफॉर्म की हम बात कर रहे हैं उस प्लेटफॉर्म का नाम है कैनवा। और जैसे कि दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया है कि तरीका थोड़ा टेढ़ा है, इसलिए बस आपको जो है वीडियो को देखते रहना है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जो है कैनवा एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। और दोस्तों आपके पास कैनवा का प्रो अकाउंट होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है तो मुझे आप कमेंट करिए, क्योंकि दोस्तों अगर मैं आपको यहाँ वीडियो में बता देता हूँ कि आपको जो है कैनवा का फ्री अकाउंट कैसे लेना है, तो हो सकता है दोस्तों कि मेरे चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाए, इसलिए मैं आपको यहाँ पर नहीं बता सकता, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है और यहाँ पर आपको यूट्यूब थंबनेल यहाँ पर आ जाना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको जो है किसी भी एक थंबनेल पर क्लिक कर देना है। तो मैं इस थंबनेल पर क्लिक कर देता हूँ। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो है ये जो सारे टेक्स्ट और इमेजेस है उस थंबनेल में, वो सारे के सारे दोस्तों आपको जो है डिलीट कर देना है कुछ इस तरह से, ठीक है। आपको सिर्फ थंबनेल का जो बैकग्राउंड है उसे ही रहने देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है इस थंबनेल के बैकग्राउंड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे रिप्लेस का एक ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपली आपको उस पर टैप कर देना है। वहां पर टैप करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो वीडियो है, फुटेजेस है वो दिखेगी। तो आपको वहां पर नहीं, आपको यहाँ नीचे देखना है। यहाँ पर आपको videos का एक ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपली आपको उस पर ही टैप कर देना है, ठीक है। इस पर टैप करने के बाद आप जो है वीडियो सेक्शन में चले जाओगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है बहुत सारे Video CLIPS मिल जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों सिर्फ आपको एक कैटेगरी पर नहीं, यहाँ पर दोस्तों आपको जो है कई सारी कैटेगरीज पर Video CLIPS मिल जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर नेचर वाली कैटेगरी पर टैप करता हूँ तो यहाँ पर नेचर से रिलेटेड सारी क्लिप्स मुझे यहाँ पर मिल जाएंगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर मैं यहाँ इंडिया इस कैटेगरी पर टैप करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर इंडिया से रिलेटेड मुझे हर क्लिप्स यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है हर एक कैटेगरी की Video CLIPS मिल जाएगी, तो आपको जो है कई दूसरी जगह पर भटकने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारी कैटेगरीज मिल जाती है। जैसे कि अगर मैं फ्लावर पर क्लिक करता हूँ तो फ्लावर के रिलेटेड जितने भी Video CLIPS होगी वो सब यहाँ पर आ जाएगी, देख सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं अपने कैटेगरी की जो है टैग। तो उसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर सर्च करेंगे सोशल मीडिया। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमें जो काफी नए नए क्लिप्स मिल रहे हैं। तो अब बात करते हैं कि आपको जो है इन्हें डाउनलोड कैसे करना है। तो डाउनलोड करने के लिए आपको जो है जिस क्लिप को भी आपको डाउनलोड करना है सिंपली आपको उस पर टैप कर देना है। उस पर टैप करोगे तो ये आपको एडिटिंग वाले पेज पर ले जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि कोई वाटरमार्क वगैरह नहीं है, देख सकते हैं। और यहाँ से दोस्तों आप जो है प्ले करके भी देख सकते हो, ठीक है। और डाउनलोड करने के लिए यहाँ ऊपर आपको टैप कर देना है।
यहाँ पर टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आप जो है वीडियो की क्वालिटी को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर फुल एचडी तक आप जो है Video CLIPS को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो क्वालिटी है वो एचडी पर रख दूंगा, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपली डाउनलोड पर क्लिक कर देना है, तो आपका जो वीडियो है वो यहाँ डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और मैं आपको गैलरी में भी लेकर जाके दिखा दूंगा कि वहाँ पर वीडियो में कोई वाटरमार्क आया है या फिर नहीं। तो उससे पहले दोस्तों अगर आप फिर से अगर दूसरी क्लिप्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सिंपली फिर से वीडियो पर टैप कर देना है और यहाँ नीचे रिप्लेस पर जाना है, फिर से वीडियो में जाना है और यहाँ से दोस्तों आपको जो जो चाहे वो CLIPS आप फिर से यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मैं ले चलता हूँ आपको गैलरी में। तो गैलरी में जाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर इस वीडियो में कोई भी वाटरमार्क नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है नए नए Video CLIPS डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि कैनवा का जो टर्म एंड कंडीशन है वो क्या कहता है इन CLIPS को लेकर। तो यहाँ पर दोस्तों कैनवा का ये कहना है कि अगर आपके पास कैनवा का प्रो अकाउंट है तो आप इन videos को पर्सनल और कमर्शियली यूज कर सकते हो। मतलब इन Video CLIPS को आप अपने YouTube video के लिए यूज कर सकते हो और आपके चैनल पर कोई भी कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा, ठीक है। और ऐसा भी नहीं है कि पिक्सल और पिक्साबे पर आपको अच्छे Video CLIPS नहीं मिलते, यहाँ पर भी आपको जो है कुछ अच्छे CLIPS मिल जाते हैं। और दोस्तों सिर्फ Video CLIPS अच्छे होने से आपका कंटेंट जो है वो अच्छा नहीं बन जाएगा। उसके लिए दोस्तों आपकी जो वीडियो की जो मेन चीज है, मतलब आपकी वीडियो का जो वॉइस है वो भी दोस्तों आपका जो है अच्छा और क्लियर होना चाहिए। तो उसके लिए आप इस वीडियो को देख सकते हो।